हेलो साथियों, नमस्कार। स्वागत आप सभी का दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के एक और नए वीडियो में। साथियों, इस वीडियो के दौरान हम देखेंगे कि आपकी जो कट ऑफ है वो किन किन कारणों से यहाँ पर प्रभावित होने वाली है, आपकी कट ऑफ क्या रहने वाली है, मेल एंड फीमेल दोनों के बारे में मैं बताऊंगा। आपके लिए कुछ खास भी है और न्यू ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी वालों का क्या होगा, क्या उनका कैंसिल होगा, क्या उनको बाहर कर दिया जाएगा, वो सारी बातें इसकी वीडियो के अंदर हम देखेंगे। आपको पेशेंस के साथ में वीडियो के अंदर बने रहना है, ठीक है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर बात कर लेता हूँ कि आपकी जो एवरेज अटेंडेंस यहाँ पर रही है ना, औसत उपस्थिति यहाँ पर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पर साठ से लेकर सत्तर परसेंट के बीच में यहाँ पर आपकी एवरेज यहाँ पर उपस्थिति रही है, ठीक है। मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट्स की मैं बात कर रहा हूँ। ये है आपकी हंड्रेड परसेंट के में से, ठीक है। हंड्रेड परसेंट यहाँ पर फिजिकल होना था, उसके अंदर से आपके यहाँ पर sixty to seventy percent candidate जो यहाँ पर फिजिकल देने के लिए आए थे, ठीक है। उसके अंदर से बात कर लेते हैं हम कि उसके अंदर से पास कितने हो रहे हैं, वो एवरेज पास बता रहा हूँ। देखिए साथियों, यहाँ पर एवरेज पास मैं बता रहा हूँ आपको कि यहाँ पर जो किसी हिसाब से यहाँ पर सारे के सारे आंकड़े निकाल के देखे जाए अब तक के फिजिकल के हिसाब से, तो देखे जा रहा है कि यहाँ पर बीस से लेकर तीस परसेंट के बीच में मेल कैंडिडेट पास हो रहे थे लगभग। यहाँ पर मैं एवरेज मानूँ तो यहाँ पर पच्चीस परसेंट हम ले सकते हैं, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो दस से लेकर यहाँ पर अठारह परसेंट के बीच के अंदर फीमेल कैंडिडेट्स यहाँ पर पास हो रही थी। उस हिसाब से देखे जाएँ तो पंद्रह परसेंट आपके एवरेज फीमेल कैंडिडेट्स हो सकते हैं। देखिए साथियों, कट ऑफ के बारे में पूछने से पहले मैं आपको थोड़ी सी कुछ बात बता देता हूँ। तो वो बता रहा हूँ कि कट ऑफ जो आपकी इफेक्टेड होती है ना, वो कुछ कारणों से होती है। वो एक तो यहाँ पर कि आप सभी ने देखा होगा कि फर्जीवाड़े का यहाँ पर जिक्र आ रहा है, ठीक है, कि फर्जीवाड़ा और भर्तियों के अंदर जो इस दिल्ली पुलिस भर्ती के अंदर फर्जीवाड़ा हुआ है, यहाँ पर करीब यहाँ पर दस शिकायतें यहाँ पर दर्ज कर ली गई हैं, ठीक है। न्यूज़पेपर आपने भी देखा होगा, और भी बच्चे कह रहे थे। उसके अंदर देखिए, अगर ये यहाँ पर अगर ये बीस परसेंट ही फर्जीवाड़ा होता है ना, तो आप ये मान के चलो कि आपकी कट ऑफ को ना बहुत ज़्यादा इफेक्टेड कर सकता है, ये हाई कर सकता है आपकी कट ऑफ को, क्योंकि वो वो कैंडिडेट्स होते हैं जिनके मार्क्स भी ज़्यादा होते हैं। करीब करीब यहाँ पर वही कैंडिडेट मिलेंगे जिनके एक दो नंबर ज़्यादा होंगे, वो क्यों यहाँ पर फर्जीवाड़े की यहाँ पर रिस्क लेके वो क्यों यहाँ पर ऐसा काम करेगा, ठीक है। आप समझ सकते हैं इस चीज़ को। यहाँ पर मैं ज़्यादा इसके ऊपर बात नहीं करूँगा, लेकिन आप यहाँ पर क्या करना चाहिए, आपको यहाँ पर बीस परसेंट भी अगर ये चीज़ हो गई ना, तो इसके अंदर आपकी एवरेज कट ऑफ है वो बढ़ती हुई नजर आएगी। दूसरा, यहाँ पर जो आप मार्क्स बताते हो कमेंट सेक्शन के अंदर कि सर हमारे इतने परसेंट है, कई कई कैंडिडेट तो यहाँ पर अस्सी परसेंट भी बताते हैं। अभी इस हिसाब से अगर आप बताए जाए तो आपके यहाँ पर आप गलत बताते हो सही बताते हो, देखो इतना तो नहीं पता, लेकिन आप सभी के मतलब कुछ ऐसे पहलू होते हैं जिनके वजह से हम कट ऑफ जो तैयार कर लेते हैं वो एवरेज कट ऑफ ही तैयार कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पर आपको फिक्स कट ऑफ नहीं बताएगा, पहली बात तो मैं ये बता देता हूँ। आपको यहाँ पर एक्सपेक्टेड यानी कि एक अनुमानित कट ऑफ के बारे में बताने जा रहा हूँ। प्लीज़ आप वीडियो को पेशेंस के साथ में देखते रहना, ठीक है। अभी यहाँ पर मेल कैंडिडेट की बात कर लेता हूँ। जो जनरल मेल कैंडिडेट है वो यहाँ पर सिक्सटी फाइव प्लस तो रहेगा ही रहेगा, सिक्सटी फोर सिक्सटी फाइव ऐसे ही आपकी एवरेज कट ऑफ रहेगी। सिक्सटी फोर से नीचे जाने के कोई भी चांसेस नहीं है जनरल मेल कैंडिडेट के। अब बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के। देखिए, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट का अभी तक आपको मैं बताऊं कि न्यू ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी वालों का क्या होगा, क्या वो कैंसिल होंगे? देखिए साथियों, कैंसिल नहीं होते हैं, वो जनरल के अंदर काउंट होंगे अब, ठीक है। बताया जा रहा है कि जनरल के अंदर काउंट होंगे, जिनका भी न्यू ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी सर्टिफिकेट था वो यहाँ पर जो आपने क्रूशियल डेट देखी होगी उसके बाद से जिनका भी था उनको किसमें जनरल के अंदर काउंट किया जाएगा।
ऐसे में अगर जनरल के अंदर काउंट किया जाता है तो जनरल की कट ऑफ इससे भी ज़्यादा बढ़ सकती है, अन्यथा आपको अगर वो माने जाए इसी कैटेगरी के अंदर तो ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ कम चली जाएगी। अदरवाइज फिर आप ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ ये मान के चल सकते हैं कि सत्तावन प्लस में यहाँ पर रहने के पूरे पूरे चांसेज हैं। ओके, यहाँ पर ओ बी सी का जिक्र कर लें तो सिक्सटी थ्री यहाँ पर रहेगी। यहाँ पर एस सी का जिक्र करें तो छप्पन प्लस रह सकती है और यहाँ पर आपकी बात करें एस टी की तो यहाँ पर उनसठ प्लस रह रही है। देखिए मैं आपको प्लस क्यों लगा रहा हूँ आगे, देखिए यहाँ पर मैं गैप का नहीं बताऊंगा, लेकिन एवरेज जो आपके नीचे से नीचे जो कट ऑफ रह सकती ना, इससे आप कम मान सकते हो, एक नंबर ही कम जा सकती है, इससे ज़्यादा कम जाने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर मैंने आपको पहले बता दिया है, ये पॉइंट यहाँ पर क्लियर कर लेना, क्योंकि ये यहाँ पर जितने पहलू निकले हैं आपके इतने दिन हो गए फिजिकल चलते हुए, उस हिसाब से एवरेज कट ऑफ मैं आपकी तैयार करके लाया हूँ। औसत यहाँ पर बढ़ोतरी देखी जाए कि औसत इंक्रीज कितनी हो सकती है, तो चार से लेकर सात नंबर तक आपकी इंक्रीज हो सकती है। इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। अगर फर्जीवाड़ा सही से निकल गया तो यहाँ पर आप मान के चल सकते हो कि आपकी कट ऑफ है वो निश्चित ही हाई जाने वाली है। ठीक है, ये पॉइंट मैं यहाँ पर पहले क्लियर कर रहा हूँ, इस चीज़ को क्लियर कर लेना। फिर बात कर लेते हैं फीमेल कैंडिडेट की, तो जनरल के अंदर तो इक्यावन प्लस, ई डब्ल्यू एस की यहाँ पर पैंतीस प्लस मैं उसी हिसाब से कर रहा हूँ क्योंकि आपके सर्टिफिकेट का अभी तक यहाँ पर फिक्स नहीं है कि आपके साथ में यही होने वाला है, तो इस चीज़ को यहाँ पर क्लियर कर लेना। उसके बाद में ओ बी सी जो कैंडिडेट्स हैं उनके मैं फीमेल कैंडिडेट की बता रहा हूँ, यहाँ पर सैंतालीस प्लस रहेगी और एस सी कैंडिडेट है वो यहाँ पर बयालीस प्लस, और एस टी कैंडिडेट का अगर जिक्र करें तो यहाँ पर आप तैंतालीस प्लस यहाँ पर रहने वाली हैं। तो यहाँ पर इस पॉइंट को यहाँ पर आप क्लियर करते चलें कि आपकी जो भी कट ऑफ है वो कुछ ज़्यादा ही आंकड़ों के ऊपर निर्धारित हो रही है आपकी बार से, क्योंकि आपके फिजिकल पे भी डिपेंड है, आपके यहाँ पर जो आप यहाँ पर इसके अंदर घूस वगैरह लगी या नहीं लगी है उसके ऊपर भी डिपेंड है, फर्जीवाड़े की जो न्यूज़ आ रही थी उसके ऊपर भी डिपेंड है। तो यहाँ पर बहुत से ऐसे पहलू हो गए हैं जिनके वजह से आपकी कट ऑफ वो निश्चित रूप से यहाँ पर इफेक्टेड होने वाली है। साथियों इस पॉइंट को यहाँ पर पहले ही क्लियर कर लेना, कोई भी कंफ्यूजन में मत रहना। इसीलिए साथियों मैं आप सभी के लिए एक ऑफर लेके आया हूँ, आप सभी के लिए एक गुड न्यूज लेकर आया हूँ कि एस एस सी जी डी, आप ये मान के चलो कि S S C G D Delhi police candidates के लिए वरदान होगी यहाँ पर, क्योंकि उन्होंने तैयारी जो वो पहले से की हुई है, एग्जाम उन्होंने क्लियर किया था। तो एस एस सी जी डी की जो भी तैयारी करना चाहते हैं उनको यहाँ पर मैं फ्री में क्लास दूंगा। ठीक है, फ्री में दो क्लास आपके लिए होंगी, वो किन कौन सी होंगी, एक तो रीजनिंग की आपकी क्लास होगी, ठीक है, एक तो रीजनिंग की प्लस के अंदर देखिए, एक तो यहाँ पर आपकी रीजनिंग की क्लास होगी, जो भी कैंडिडेट यहाँ पर चाहे तो वो कमेंट कर सकते हैं कि सर हमें क्लास चाहिए तो मैं आपकी क्लास स्टार्ट कर दूंगा उसी दिन से, ठीक है। और फिर बात कर लेते हैं स्टेटिक जी के की, ठीक है, स्टेटिक जी के प्लस रीजनिंग ये आपके बहुत ज़्यादा मायने करने वाले हैं एस एस सी जी डी के अंदर, तो इन दोनों की क्लास मैं आपको दूंगा। अगर आपने एक बार क्लास देख ली तो आपको जो मतलब दोबारा से रिवीजन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्लास के अंदर ही आपको याद करवा दिया जाएगा अच्छी तरीके से, आपको एक अलग पैटर्न के साथ में आपको ट्रिक के साथ में यहाँ पर पढ़ाया जाएगा, तो आप सभी के उसी टाइम पर माइंड के अंदर वो सेट हो जाएगी। तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन करके कमेंट में कमेंट करके आपको बताना है यहाँ पर कि आपकी क्लास वो कब से स्टार्ट होनी चाहिए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपके लिए बिल्कुल फ्री होगी, कोई भी आपके पास में पैसा नहीं लिया जाएगा, आप सभी जैसे कहेंगे उसी तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा। तो देखिए साथियों, मैंने आपको एवरेज ये आंकड़ा बता दिया है, आप सभी को क्या करना है इसी के साथ में आगे बढ़ते रहना है और तैयारी के अंदर डिमोटिवेट हुए बगैर आपको एस एस सी की तैयारी जिनका फिजिकल हो चुका है उनके लिए मैं बताना चाहूँगा, जिनका नहीं हुआ है उनके लिए मैं बताना चाहूँगा। आप सभी को क्या करना है, एस एस सी जी डी की तैयारी अभी से शुरू कर देनी है, आज ही से शुरू कर देनी है, क्योंकि कल से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। आप सभी को बता रहा, फॉर्म स्टार्ट होते ही साथ एग्जाम लगते इसके अंदर टाइम नहीं लगेगा, तो आप सभी के पास में यही चार से पाँच महीने छः महीने मान सकते हो आप एग्जाम के लिए। सबसे पहले एग्जाम होगा तो आप सभी को उसी की तैयारी के अंदर आप जुट जाना है। आप सभी का साथ देने के लिए मैं यहाँ पर तैयार हूँ, आपके लिए क्लास स्टार्ट हो जाएगी। साथ में अगर साथियों और कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। धन्यवाद।